नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं गोभी का पराठा। तो ये हमने आटा ले लिया है, दो कप आटा हम ले रहे हैं, 500 ग्राम आटा। तो ये हम आटा डाल लेते हैं बाउल में। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा टेबल स्पून नमक और फिर इसको पानी ले लेते हैं, फिर इसको गूंथ लेंगे। तो अच्छी तरह हम मिक्स कर लेते हैं पहले, उसके बाद हम पानी डाल लेते हैं। और पानी थोड़ा धीरे धीरे ही डालिए क्योंकि ये एकदम से गीला भी नहीं होना चाहिए। इसे अच्छी तरह मसल के हमने गूंथ के बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो अब अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढक लेते हैं। उसके बाद हम तो ये हमने ले लिया है गोभी, उसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये हमने कद्दूकस करके तैयार कर दी है। तो इसको हम अब अच्छी तरह ज़रा निचोड़ लेंगे, इसमें जो पानी होगा वो निकल जाएगा, नहीं तो ये पराठे फट जाएंगे हमारे अगर हम ऐसे ही बनाएंगे। तो ये सारे हम निचोड़ के तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने तैयार कर लिया। अब हम जीरा आधा टेबल स्पून डाल रहे हैं। ये हमने अजवाइन ली है, इसे क्रश करके डाल लेते हैं। उसके बाद ये अमचूर पाउडर हमने लिया है थोड़ा सा, वो हम डाल लेते हैं। ये हमने गरम मसाला थोड़ा सा लिया है, वो डाल लेते हैं। ये धनिया पाउडर हमने लिया है, वो डाल लेते हैं। मिर्ची पाउडर डाल लेते हैं। इसके बाद ये चाट मसाला हमने लिया है, वो डाल लेते हैं। और अब हम डाल लेते हैं दो हरी मिर्ची हमने काट ली है, वो डाल लेते हैं। धनिया, हरा धनिया काटा है, वो हम डाल लेते हैं। और उसके बाद हम नमक डाल लेते हैं। नमक हम लास्ट में ही डाल रहे हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। नमक पहले ना डालें क्योंकि ये फिर पानी होने लग जाता है मसाले में। तो ये हमने बिल्कुल तैयार कर लिया है। अब हम आटे को देख लेते हैं। तो ये हमने ढक्कन हटा दिया। ये आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा बन के बिल्कुल तैयार हो गया। तो इसे थोड़ा सा और मसल लेते हैं हम। तो ये आप देखिए बहुत ही अच्छा आटा बन के तैयार है। आटा अच्छा रहेगा तो पराठे फटेंगे नहीं। तो ये हम लोई तोड़ लेते हैं। लोई को हम गोल गोल कर लेंगे। उसके बाद हम इसे सूखे आटे में लगा लेंगे। दो लोई हम पहले बना लेते हैं। तो ये हम दो लोई हमने बना ली है। ये गोल गोल बना लें आप। तो ये अब हम सूखे आटे में इसे लगा लेंगे। उसके बाद हम इसे बेल लेते हैं थोड़ा सा और इसमें हम मसाला भर लेंगे। जो हमने गोभी का मसाला बनाया है वो हम इसमें भर लेते हैं और फिर इसे गोल गोल करके हम बंद कर लेते हैं। बंद करने के बाद जो एक्स्ट्रा आटा ऊपर पे बचेगा उसे हम निकाल लेंगे। ये फिर इसे प्रेस करके दबा के उसके बाद हम इसे सूखा आटा लगा के बेल लेंगे। तो ऐसे ही आप हल्के हाथ से इसे बेलते रहें।
नहीं तो ये मसाला हमारा बाहर निकल जाएगा। तो ये हमने बेल के बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो अब हम इसे रख देते हैं। हमने इधर पैन गरम कर लिया है। पैन में हम हल्का सा तेल डाल लेंगे। उसके बाद हम पराठा डाल लेते हैं। तो मीडियम आंच पे ही आप गैस को रखें। और ये हम हल्का सा तेल यहाँ भी लगा लेते हैं ऊपर की साइड। उसके बाद हम पलट लेते हैं। पलट के फिर से तेल लगा लेंगे और इसे फिर से पलट लेते हैं। फिर से हम तेल लगा लेंगे थोड़ा सा। उसके बाद हम इसे हल्का हल्का प्रेस करके दबा लेंगे। उसके बाद ऐसे ही करते रहें। उसके बाद ये कुरकुरा सा बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। ऐसे ही मीडियम आंच पे पराठे को पकने दीजिए। दो से तीन मिनट तक पकने दीजिए। थोड़ा कुरकुरा होने से पहले मत निकालिए। तो ये आप देखिए, ये कलर आने लग गया है पराठे में। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम दूसरा भी ऐसे ही बेल लेते हैं जैसे हमने पहले बेला था। तो ये हम बेल लेंगे, उसके बाद हम इसमें मसाला भर लेंगे। ये मसाला हम भर लेते हैं, उसके बाद इसे बंद कर लेंगे। ऐसे ही गोल गोल करके जो आटा ऊपर पे है उसे हम निकाल लेते हैं और फिर सूखा आटा लगा के इसे भी हम ऐसे ही बेल लेंगे। तो ऐसे ही हम बेल लेते हैं इसको। तो ये भी बेल के हमने बिल्कुल तैयार कर दिया है। अब हम फिर से इसे हल्का सा तेल हम तवे में लगा लेंगे और उसके बाद हम पराठा डाल लेते हैं। तो ये हम पराठा डाल दिए। ये हल्का सा तेल हम लगा लेते हैं और फिर इसे पलट लेते हैं। फिर इसमें तेल लगाएंगे, ऐसे ही इसे फैला लेंगे तेल को अच्छी तरह से। फिर इसे प्रेस करके दबा के और इसको फिर तेल लगा के, तो ये आप देखिए पराठे हमने बना के तैयार कर दिए हैं। तो अब आप ये पराठे बिल्कुल तैयार हैं। तो अब आप खा सकते हैं इसे दही के साथ, अचार के साथ। हम तो आपको अचार के साथ ही दिखा रहे हैं। तो अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.